Hello friends, welcome back to your channel So, आज मैं आपने वीडियो में दिखाऊंगी कि आप fully automatic washing machine को कैसे operate कर सकते हैं मेरा washing machine है LG का जो है 6.5 kg का fuzzy logic जो है turbo drum और ये washing machine 7 सल पुराना है पर बहुत ही अच्छे से चलता है और उसने आज तो मुझे कोई भी problem नहीं दी है इसे यूज करना भी बहुत ही easy है तो आज के वीडियो में मैं सारे functions आपको explain कर होगी और मैं खुद इसे कैसे यूज करती हूँ everyday के अदर मैं आपको वो सारी चीजे बताऊंगी तो चले शुरू बताऊंगी तो चले मैं आपको सारे functions शो करती हूँ सबसे पहले है fuzzy जो आप अपने everyday use clothes के लिए यूज कर सकते है wool for wooden clothes विकवाश जो 19 minutes में finished हो जाता है और जो 4 levels of water ले सकता है उसे जादा पाने लेता है जीन्स आपके jeans के लिए या फिर अगर hard stain वाले cloth है तो आप उसको jeans function में डाले smart cleaning में भी same अगर आपके clothes जीसके अंदर stain ज्यादा है ज्यादा गंदे हो चुके तो उसको smart cleaning में clean करने का try कीजिए silent जिसके अंदर आपको machine की चड़ने की आवाज नहीं आएगी बतलब silently work करेगा favorite जिसके अंदर आप wash, wings and spin तीनों function को manually select कर सकते हो और tuck cleaning जैसे once in a month या 15 days में इक पर आपको machine अंदर से पूरा clean करना है तो tuck cleaning का function चले मैं आपको show करती हूँ कि आप program कैसे select कर सकते है जैसे machine start करेंगे तो fuzzy mode select कर देगा अगर आपको bullion पे quick wash पे जाना है तो आप program वाले button को press करते रही अगर एक बार प्रेस करेंगी तो वो बूल पे जाएगा दूसरी बार प्रेस करेंगी तो quick wash जैसे यासे आपको आगे बढ़ने है वैसे इसे प्रेस करते रही जैसे आपने बूल सेलेक कर लिए है तो उसे start कर दीजे तो वो start हो जाएगा चलो मैं आपको दूसरे function समझाती हूँ first is speech, जिसके अंदर है safety, demo and voice safety के अंदर machine आपको safety features explain करेगा demo के अंदर आपको demo देगा क्या आपको कैसे function select करने है आपको अगर machine नहीं आ रहा है तो आप यह demo को सुनकर भी आप सीख सकते है voice is के आपको जो भी आ जबी wash time complete हो जाएगा तब भी आपको indicate करेगा तो यह wash feature भी बहुत आचा है then comes air dry, air dry के अंदर minutes के हिसाब से है suppose आपको 120 minutes के लिए उसको spin करना है तो 120 minutes के लिए 90 minutes के लिए 60 minutes के लिए और अगर आपको tough dry करना है तो tough dry function now comes to temperature temperature आपका पानी का temperature यह पे दो inlet दिये हो है first is hot water and cold water तो आप जैसे temperature से लेट करोगे cold water तो cold water की inlet से पानी लेगा hot water से लेगा hot water से लेगा now comes to water level यह सारे water level है जैसे water level select करोगे उसे सब से पानी अंदर आएगा जैसे आपकी सबसे आपको पानी बरना है हैं जैसे 2nd level 3rd level 4th level तब अपने साथ से लेकर सकते हैं then come to wash time जैसे आप wash time select करोगे तो उसके न मिनिट शो करेगा कि इतने मिनिट के लिए बाफ करेगा वह से लेकर लो फिर उसके बाद रिंस time select कर लो जैसे 1 minute 2 minute 3 minute then comes to spin spin के अंदर आप spin time time select कर लो और फिर आप start कर लो तो ये सारी चीज़े आप manually भी डाल सकते हैं या फिर आप direct function को use करके भी कर सकते हैं then come to function है delay function जिसके हैं आप अपना wash time delay कर सकते हैं for example अगर आप राद को कप्रे आदा machine में डाल के सो रहे हैं और आपको machine 3 hours के बाद start करने है या for four hours के बाद start करने fire तो आप अपने हिसाब से time से लेक्ट कर लो और अपना function से लेक्ट कर लो जैसे मैंने यहाँ पे function से लेक्ट के जीन और फिर मैंने अगर स्टार्ट कर दिया तो ये पांच गंदे के बाद machine फूप फूट स्टाट हो जाएगा और जीन फॉंक्शन के हिसाब से वो पानी लेकर वाश कॉंप्लीट कर लेक्ट आप ताइम अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते है इसका फाइदा यह होता है कि राथ को आप मशीन में कपड़ा डाल के सूँ सकते है और सुबह उटके सुबह आपके हिसाब से टाइम डाल दीजे और सुदय आपको कपने वाश के में मिलेंगे तो आप उप्टिस जाने से पहले या कही भी बाहर जाने से पहले उसको सुखा के जा सकते हैं दूसरा फाइदा यह है बीले वाशिंगा कि जिन लोगों के वहाँ पर पानी कम आता है मतलब दिन में अगर दो बारी आरहा है और आपको उसी पानी से चलाना था तो आप उसे सब से टाइम सेट कर लीजए सब दो आपको पानी आने वाला है तो फाइवर्स सेलेक्ट करके एक फॉंक्शन सेलेक्ट कर लीजिए और स्टाल कर दीजिए तो पांच गंटे के बाद वो और अर्टमाटी पानी रिलके वाश कर लेगा मैंने अपना मशीन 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 कवर से डगा हुआ है इसका अबंटेज यह है कि जब आप इसे वैलकनी में या फिर सल से एक्सपोज होनी की जगह पर रखते हैं तो इसका कलर पर दल हो जाता है और बारिश के टाइम पर या फिर जब पानी इसके ओपर टश होता है तो इसके तो जेह आको मशीन क्लियर करना है तो उसे निकारके क्लिन कर कुर मेरे कपड़े ऐसे बास्ट में करके रखती हूँ एफी डे मैं क्ली इस बास्केट में डालना HERE जोवी कपड़े छोडते हैं उसे मैं हमेशा अलग ही रखती हूं और उसमां हैं गौश क्लीलिक फैसी में पॉसे आपके कपड़े डामेज नहीं होंगे अगर जिप खुली रहेगी तो वो भी दूसरे कपड़ों को डैमेज कर सकती है कपड़े मशीन में डाने से पहले हमेशा उसके पॉकेट्स चेक कर ले और उसके बाद ही उसके मशीन के अंदर डाले Step No.2 is मैं एक DIY solution एवरीडे यूस करती हूँ जिसके अंदर वन पार्ट डेटल प्लस वन पार्ट विनिगर है इसे मैं अपने बच्चे के कपड़े दो टे टाइम ब्लैंकेट्स और बेटशीट्स रग और मॉफ जो भी गंदे कपड़े है जब वे वाश करने डालती हूँ तब ही मैं हमेशा यह एक solution उसके अंदर डाल देती हूँ लोड के हिसाब से में यह solution उसके अंदर डालती हूँ डेटल और विनिगर दोनों disinfected की तरह act करते हैं और विनिगर सारी गंदी smell निकाल लेता है इससे दिखाती हूँ कि आप बिना सोक किये कपड़े डायरेक ऐसे दो सकते हैं इसमें तो सबसे पहले आप अपने कपड़े डाल दीजे मशीन के अंदर अपर यहां पर आपको जितना भी पावडर डालना है उसे डाल दीजे अपने कपड़ों के हिसाब से अपर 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 डाल दीजे नो में अपना फंक्शन सेलेक्ट करूंगी मेरे रेगुलर क्लोट से तो मैं उसे फजीले सेलेक्ट करेंगे तो वह अपना इसका वेट डिटेक्ट करेंगा वेट डिटेक्ट करने के बाद वह पानी का लेवल सेलेक्ट करके उसका टाइम शो करेगा जैसे उसने नाइन सेलेक्ट किया और फिफ्टी मिनिक्स के लिए हुआ और पानी यहां से स्टार्ट हो जाएगा अन्दर ऑप्शनी इसके जब आपको पानी में उसको सोक करके रखना है कपड़ों को तो इसको कैसे सोक कर सकते हैं यहां पर सोकिंग का फंक्शन नहीं है बहुत सारे दुसरे मशीन के अंदर जो फ्रंट लोड के होते हैं जिसके अदर सोक करने के लिए फंक्शन रहता है तो नहीं अत्र जाल रहे हैं तो उसके सोक करके रखना कथा हैं तो उसके लिए नौमली मैं या तो फिर जीन्स यहां पर पे स्मार्ट किलींग वाला मोट थे लेकर लेती हूँ और कपडों की यसापसे मैं मोट वाटर लेवल से लेकर रही हूँ फाई और स्टार्ट कर लेके लिए और मैंने अल्री यहां पर पाउडर डाला हुआ है जो मुझे पाउडर चाहिए था उतना और मैं उसे भरने देखने हूं पांच लेवल पाने बहने के बार मैं इसके अंदर अगर आपको रेंड डालना है और पिछ जो भी आप बीच डालना चा टाले ऊपने यह पानी तो टोफ कर के रख़े मैं नौल्मली पानी भर जानी के बार कपरे डालके और अपने मुबाइर इदर एक अलाम सत कर लेती हूं जैसे मुझे एक वन्टी के लिए सो कर लाए है तो इससाब से मैं अलाम लापके रख लख लाती हूं जबी बश्ता है आपने जो भी कप्रेज जादा गंदे हैं जैसे जीन हैं बैचित हैं वाइट कपड़े हुए जो भी आप सोग करके रखना चाहते हैं उसके अधर किस तरह पर पर दोग आप जाएं उसे इसलिए आपको अलग बाइटी में सोग करके फिर इसमें डालने की जरो होती हैं इसलि देगा अलग रदे हुए और सारा पॉडर भी इसके आदर गूल चुक है है इसके अदर में यह आदा की डपका है डेटल वीनिगर का सुलीशन डाल दूँगी पानी बह सुका है और मैंने अपनी ब्लैंकेट भी उसके इंदर डाल दी हैं मैंने इसके अंदर पाउडर और और डेडल का solution पे उसके इंदर डाल दिया है मैंने उसे pause कर दिया है और अपने mobile में अभी दो गंटे का मैं alarm set कर दूँगी दो गंटे होने के बाद जब मेरा अलाम बजेगा तब मैं आके इसे start कर दूँगी और उन्हें वाशिंग स्टार्ट हो जाएगा कपड़ा और हैंड वाश करके रखें उसे सिर्फ रिंस स्पिंग करना जाता है तो भी आप कर सकते हैं उसके लिए सबसे पहले आप अपना मशीन ओन कर दीजिए उसके बाद रिंस ओप्षिंग कर ले उसके बाद अपने कितने लोड़की साबसे अपने मिनेट से लेक कर अपने मिनेट शो कर लेगा उसके बाद रिंस भी कर लेगा और शुपोज आपको सिर्फ पिंग करने हैं वाजब आपको अगर आपको कपड़े सिर्फ उखाने है तो शुपिं का ऑप्षन से लेक कर ले और लोड़की साब से आप नमबर से लिख कर सकते हैं जाते है वान तो शे तीन दिन में एक बार हमेशा वाश कर लेना चाहिए तो आपको दिखाती इसे कैसे क्लीन करते हैं पहले आप ओपन कर लें आप देख साथे इसके इंदर बहुत सार इलिडेंट है तो इसे आप किसी भी ब्रश रणिंग वाटर के अंदर ता ले राख दीजाए और Heute असो और भी आपने इसे अपको इपने रणिया शुद्परश्या को वी उजस काथे हैं तो इसे साहर पांगे में क्रहा है अठोम हरी राख साथ कर दिया है और इसे में आपने साय हां से दोले इसे सारे लिंग 안र के पाट को वी अच्के साथे पांगे कर दोस्त निकाल दीसे उसे अंदर के पाथ को भी अच़य से दोलीजी जा अचित अंदर के पाथ को भी अचिसर दोलीजी जा और सबस्कियद दुबारा कंदल अगए तॉप क्लीनिंग तब क्लिनिंग के लिए इस तरह का आप एक प्रोड़क यूज कर सकते है जो है स्केल फ्री ड्रम क्ली जो आपका मशीन अंदर से क्लीन कर देता है इसे सिफ आपको अपने मशीन में पाउडर की जगा पे डालना है मशीन को पूरा खाली रखना है और इसे तब क्लीनिग वाल अपना मशीन फिर से ही लूज कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आए होगा अगर आपको यह मेरा वीडियो पसंद आए हो तो उसे लाइक करना मेरी चैनल को सब्स्क्राब करना बिल्कुल ना बुले थेंक्यू फर वाचिंग सी यू नेक्स टें